Hii Everyone, IGNOU के जो एडमिशन है करंटली January 2023 session के वो ओपन हैं और कुछ स्टूडेंट्स की क्वारी है Last date के रिगार्डिंग और क्या ये Last date को Extend करा जाएगा या नहीं। देखो, Last date अगर हम मैं बात करूँ तो ये IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ रजिस्टर online में जाकर फ्रेश admission के सेक्शन में आप जाओगे तो करंटली admission ओपन है सभी कोर्सेज़ के और इसकी Last date फ़िलहाल के लिए 31 January 2023 है। हमारे चैनल के ऊपर IGNOU का फॉर्म कैसे भरना है या फिर अलग-अलग कोर्सेज़ की detail, M B A, M com, M A English, pol science, history वगैरह, वो डिटेल अवेलेबल है। अगर आप चाहते हो कुछ और कोर्सेज़ की भी वीडियो बनाई जाए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। अब जो मैं बात कर रहा था Last date की, देखिए फ़िलहाल के लिए Last date ये है। अब बात आती है क्या इसको Extend करा जाएगा या नहीं करा जाएगा। इसका आंसर है yes, it will definitely extend. और कम से कम पहली बार में इसको दो हफ्तों के लिए एटलीस्ट ज़रूर से Extend करा जाएगा, because IGNOU में हमेशा से ये चीज़ रहती है कि जो एडमिशन फॉर्म निकलते हैं उसकी जो इनिशियल Last date होती है, यानी कि सबसे पहले जो Last date रखी जाती है उस Last date को हमेशा से Extend करा जाता है। और बात ये सिर्फ न्यू admission की नहीं है, यहाँ पर और भी जो एक्टिविटीज़ IGNOU में रहती हैं, चाहे वो एग्ज़ाम फॉर्म हो गया, assignment सबमिशन हो गया, री रजिस्ट्रेशन हो गया, हर एक एक्टिविटी की Last date को IGNOU Extend करता है। स्टूडेंट फ्रेंडली यूनिवर्सिटी है IGNOU, तो इसको डेफिनेटली Extend करेगा। तो आपको लगता है कि अभी आप admission लेने की कंडीशन में नहीं हो, आपके पास उतने पैसे नहीं हैं, तो थोड़ा सा और आप रुक सकते हो। 31 January के बाद भी आपके admission होंगे और इनिशियल स्टेजेस में मोस्ट लाइकली 14 फरवरी तक और ओवरऑल जो एक्सपेक्टेड है कि कम से कम 28 फरवरी तक इसके Last date चलती रहेगी। और यहाँ पर जो एक्सटेंशन रहेगा वो इनिशियली पूरे एक महीने का नहीं देंगे ये, यानी कि पूरे एकदम से 28 फरवरी नहीं कर देंगे, या तो वो लोग 7 फरवरी करेंगे पहले या 14 फरवरी करेंगे। लेकिन इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि कम से कम 14 फरवरी तक या कम से कम 28 फरवरी तक तो इसके admission चलने ही चलने हैं। तो I hope दोस्तों आपको आपकी क्वेरी का आंसर मिल गया हो, तो वीडियो को शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.